हेलो गाइज वेलकम डो आर यूटूब चैनल एसके अकाउंट क्लासे तो आज हमारा क्वेश्चन नमबर 13 है और यह हमारा चैनल का 36 वीडियो है हमारे चैनल पे ऐसे हमारा चैनल पे अपना सपोर्ट बनाए रही है तो चलिए दिखते हैं पर्स ट्रंट्रेक्शन हमारा बॉर्ट गोड्स ओफ लिश्च प्राइज 15,000 फ्रॉम रवी एड ट्रेड डिसकाउंट 10 परसंट एंड 2 परसंट कैश्ट डिसकाउंट पे 40 परसंट एमाउंट बाइचेक यहां बिजिके क्या क्या हो रहा है पहले तो 15 15,000 का हम ट्रेड डिसकाउंट लिंकाल है मतलब क्या 15,000 डा गोड्स है उसका 10 परसंट जित्ता हो गया 13,500 ठीक है आपका जित्ता अमाउंट आया 1,500 उसको माइनस करके लिखेंगे वहां ताब आया 13,500 तो उसका एंट्री कर लेते हैं परचेज अकाउंट डेट डिसकाउंट क्या हो गया यहाँ पे क्रेडिट है रिसीविशिक रिसाउंट टू चेक दे रहा है। बैंक अकाउंट अब नाम क्या है रवी जितना हो हमाउंट बंचा रहीगया क्रेड़िट पे चला गया 13,500 का विका ठीक है जिसमें से क्रेड़िट में चला गया कितना 40% का क्रेड़िट पे है और इतना हमारा एमाउंट जो हो रहे गया वो कैश में और डिसकाउंट में चला जाएगा बाकी तो 108 का हो जाएगा डिसकाउंट जितना एमांट है 40% के बाद वाले में 108% मतल...? 2% जिसके मैं से 40% अगर निकाल के और गरें जितना 40% आया वो जाएगा किसमें रवी के कॉलम में बच्चा हुआ किसमें जाएगा cash column में तो पहले 40% जो pay कर रहा है वो निकाल लेते हैं कितना आएगा 1, 3, 5, 0 आया इंटू 40 कर देंगे 4 कर देंगे 0, 4, 5, 20 14 5,400 13,500 था उसका 40% जो था amount वो pay कर रहा था तो 5, 2 9, 2 आगया 5,400 जितने वो pay कर रहा था वो अब इसको minus करके लिख देंगे 13,500 से 13,500 माइनस 5,400 8,100 जितना आया 8,100 हमारा main column में चला जाए तो यहाँ पे इतना gap इस लिता कि हमें एक rough solution चाहिए था पहले question को solve कोईने के लिए आप आप के transaction देखते हैं तो बचे वो transaction देखते हैं कौन कौन से हैं अब second वाले में sole goods to a myth of list price 20,000, lesser discount, 2% cash discount फिर और check receive करें 60% amount से and bank on same date उसे दिर हम अपना bank में submit कर दे रहे तो देखे second transaction क्या होगा purchase account debit फिर यहां sale कर रहे हैं हम हमें cash मिलेगा bank जो भी check मिल ला है bank account debit फिर discount account allow account debit फिर क्या है जितना मोहित दे नहीं रहा मोहित फिर debit to sales account ठीक यहां पर कितने काम sale करें 20,000 में से trade discount minus करें कितना 18,000 अब इसमें से कितना वो नहीं दे रहा है 40% तो कितना आ गया यहां पर 7,200 फिर इसमें से इसको minus कर देंगे कितना हमारा amount आएगा फिर इसमें से 2% cash discount कर देंगे जैसे हमारा bank में तो चला गया इतना और 216 का cash discount हो जागा इसको से minus कर बाद जो amount आएगा उसका 2% cash discount निकाल देंगे हमारा cash इतना जाएगा discount 216 7200 का हमारा वो credit credit से लाए गया ठीक है next देखते हैं withdraw cash from bank 5000 for office use 1000 for personal use हम देखिए cash withdraw कर रहा है 5000 office उसके लिए फिर 1000 कर रहे है अपने personal use के लिए है तो यहां cash account debit फिट ड्रॉइंग खर के लिए निकाल ले ना ड्रॉइंग तू कहां से निकाले bank से bank account ठीक है कितना कितना amount गया cash कितना 5000 1000 personal use और यहां पर आ गया हमारा total 6000 पैंचेंज कर लेते हैं ठीक है next देखिए paid fire insurance premium 1000 of list price 1000 for office use life insurance premium 5000 owner के लिए यहां पर insurance premium हम दे रहे है 1000 जो है वो office के लिए दे रहे है और life insurance खुद के लिए लेते हैं वो personal use है personal use हमारा drawing रहता है तो यहां पर insurance premium account debit उसके बाद क्या है यह life insurance की जगह लिख देंगे drawing personal use कर रहना तो drawing account debit फिर to cash account हमारे पास है क्या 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 amount जो है वो लिख देंगे 1000 यहां पर 5 यहां पर total यहां पर 6 तो अपने बचेव ट्रांजक्शन की तरफ देख लेते हैं एक बार कौन कौन से हैं फिफ्ट वाला recovered cash 500 from Suresh for bad debts return of last year देखे एक question में हमने पिछले question में एक बार यह transaction ऐसा देखा था जब हमारा bad debts हो गया कोई हमारा पैसा लिया और हमें दे न सका उस साल तो हम उस साल अपना entry कर दिये bad debts के नाम से तो वही पैसा वह अगले साल हमको पैसा दे रहा है तो हमारा bad debts recover हो रहा है उसके entry हम करेंगे cash account debit to bad debt recover account ठीक है जो amount है वो amount लिख देंगे next देखिए क्या है good sold to akash for 25,000 allowing him trade discount 20% cash discount 2% he pay 50% amount by check which was banked यहां पर देखिए हमारा क्या है हमें same transaction है जो पिछले transaction हमने देखा कि good sold कर रहा है trade discount लग रहा है cash discount लग रहा है और 50% ही वो pay कर रहा है इसमें ठीक है sold कर रहा है cash मिलेगा by check दे रहा है न तो bank लिखेंगे bank account debit फिर discount allow account debit फिर इतना amount 50% ही pay कर रहा है बचा हूँ amount तो दे नहीं रहा है तो उसका नाम लिखते हैंगे आकाश debit to sales account अब यहां पर देखिए 25,000 का trade discount 20% कितना हो गया 5,000 5,000 माइनस करेंगे कितना हो गया 20,000 20,000 कहां लिख दिया है अपना main column में जितने का हम sale किये cash discount लो गये गये पहले जगी 50% amount 50% दे रहा है 50% मतलब नहीं भी दे रहा है 50% कितना हो गया 10,000 10,000 वो नहीं दे रहा है 10,000 का 2% कितना होता है 200 200 माइनस करेंगे लिखे देते हैं इस column में बैंक में और discount receive में 200 का discount हो गया 9,800 का 9,800 का पैसा हमें मिला देखिए opposite हो गया 9,800 हमें मिला 200 का discount इतना हमें पैसा मिला इतना हमने उनको discount allow किया इतना हमें वो हमें देंगे और जो credit sale है इतने का sale हुआ था ठीक है last only entry क्या है राम who owed us 1000 for declared insolvent and 40% amount could be recovered from him अब यहां पर देखिए राम जो था उनका जो देना बाकी था हमें कितना 1000 ठीक है और इसमें 1000 में आप मतलब recover कर रहा है कितना 40% तो इसका entry कैसे होगा पहले जितना मिलना है वो लिख लेते हैं cash account debit फिर उसके बाद यहां देखिए 40% जो हमें मिलना है वो हो गया अज जितना do पर आए उसको baddips के नाम से लिखेंगे baddips account debit फिर कौन दे रहा है राम उसका नाम जितना मिलना है उसको पहले लिख देते हैं 400 जितना dup गया 600 टोटल कितना देना था 1000 दिखिए cash से सामने cash वाला amount baddips से सामने baddips वाला और RAM के सामने RAM वाला amount यहां पर यह वीडियो complete होता है question number 13 हमारे complete हो चुका है thank you guys for watching this video वीडियो अच्छी लगे जरूर से like कर दे और इस channel को subscribe कर दे आगे आने वाले जितने videos आएंगे आपके लिए कावी helpful रहेंगी तो इसलिए जरूर से subscribe कर ले कर दो आएंगे